हेलो, नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ कि सब बढ़िया होंगे, एकदम टनाटन। ओके, और अब हम डिस्कस करेंगे दोस्तों Internal Security में terrorism का हमारा टॉपिक चल रहा था, तो आज हम डिस्कस करेंगे जम्मू एंड कश्मीर में terrorism. जैसा कि आपको हेडिंग से पता चल गया होगा कि आज हम जम्मू एंड कश्मीर में जो terrorism है, यानी जे एंड के या बेसिकली कश्मीर में जो आतंकवाद है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। कल की क्लास में मैंने आपको बताया था कि किस तरीके से जो terrorism आतंकवाद की शुरुआत होती है और कैसे इंडिया के अंदर terrorism आता है, वो मैंने आपको बताया। एक बार फटाफट मैं आपको दो से पाँच मिनट में रिवाइज करवा देता हूँ, देन अपन आगे कंटिन्यू करते हैं। क्योंकि दोस्तों देखो, क्लासें एक भी स्किप मत करना, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। और इसलिए मैं क्लासेज आपको बैक टू बैक दे रहा हूँ, क्योंकि ये क्लासेज अगर मिस हो गई, आगे पीछे हो गया ना, तब समझ में नहीं आएगा। और अगर एक बार समझ में नहीं आया तो फिर दिमाग में एक चीज़ बैठ जाएगी कि समझ में नहीं आएगा, और जब नहीं आएगा तब तो फिर बाबा जी या कोई बर्मा जी नहीं रोकने वाला, ठीक है। तो प्लीज़ क्लासें कंटिन्यू, और क्लास में जब भी हो तो पिछली क्लास का रिवीजन जरूर करके आना, ठीक है। जब भी आप नई क्लास में आते हो तो पिछले वाली क्लास एटलीस्ट एक बार फटाफट पाँच दस मिनट में हल्का सी रिवाइज करके फिर आया करो, ताकि समझ में आए कि हाँ कल क्या पढ़ा था, तभी चीज़ें क्या लिंक कर पाओगे। और Internal Security ऐसा है दोस्तों, एक बार पढ़ लिया ना, फिर करंट अफेयर में चीज़ें अपने आप समझ में आ जाती हैं, फिर झंझट ही नहीं रहेगा आपको। द हिंदू कैसे पढ़ें, सब कुछ मोह माया समस्या दूर हो जाएंगे। कल मैंने आपको फटाफट ये बताया था कि बात है 1979 के अंदर मुजाहिदीन कैंपेन स्टार्ट होता है। वो मैंने ये नाम नहीं बताया था, खैर बता देता हूँ, मुजाहिदीन कैंपेन ये कहाँ पर स्टार्ट हुआ था 1979 में? मुजाहिदीन कैंपेन ये हुआ था अफगानिस्तान में। यानी अफगानिस्तान में यूएसए के द्वारा यूएसएसआर को काउंटर करने के लिए मुजाहिदीन कैंपेन चलाया गया था। मुजाहिदीन कैंपेन में क्या हुआ था, मैंने आपको बताया था कि यूएसए ने पाकिस्तान और सऊदी अरब की हेल्प से यूएसएसआर को हराने की कोशिश करी है, जो मैंने सारे के सारे आपको बताया कि रेडिकलाइजेशन फैलाया गया और फिर ये काम किया गया, ठीक है। और दोस्तों इसके बाद मैंने आपको बताया कि 1988 में, 1988 में क्या है, यूएसएसआर हार मान लेता है कि भैया ठीक है मैं हार गया, अब छोड़ो पीछा नहीं लड़नी लड़नी। इन यूएसएसआर क्या है, अफगानिस्तान से लड़ा जाता है। अफगानिस्तान के अंदर उस टाइम तक यूएसएसआर का दबदबा था, और उसके लिए एक वर्ड आता है जिनेवा अकॉर्ड। तो जिनेवा अकॉर्ड क्या है ये भी आपको ध्यान है वो रखना है। यानी यूएस, यूएसएसआर है वो क्या है, विड्रॉ कर लेता है कि मैं लड़ाई नहीं लड़ने वाला, it is enough, got it. अब दोस्तों यहाँ पर दो तीन चीज़ें थी जो मैं आपको बता दूं कि कैसे यूएसए ने क्या क्या काम किए थे। तो देखो मैंने अभी तक तो आपको बताया था एक छोटी सी चीज़ कि यूएसए ने पाकिस्तान और सऊदी अरब की हेल्प से क्या है यूएसएसआर को हराया, लेकिन यहाँ पर यूएसए ने दो एक चीज़ें यूज़ की थी, दो टेक्निक है, दो टूल्स यूज़ किए थे बेसिकली हम बात करते हैं। और वो टूल वैसे देखा जाए ना तो पाकिस्तान से लिए गए थे यूएसएसआर के, यूएसए के द्वारा। दो टूल थे, एक टूल का नाम था प्रॉक्सी वॉर, जो कि जैसा मैंने आपको बताया कि चल ही रहा था, और दूसरा टूल था वो था ओपियम का, ओपियम वॉर। एक वर्ड आता है कि बार ओपियम वॉर यानी अफीम। दोस्तों बेसिकली अफगानिस्तान में क्या है, अफीम काफ़ी ज़्यादा होती थी पहले से ही। तो हुआ क्या, यूएसए ने दिमाग खेला कि जो अफीम थे ना, ओपियम अफगानिस्तान की, उस अफीम को क्या है बेचा किसको, इसको बेचा रसिया के जवानों को या रशियंस को। क्यों बेचा वो बताता हूँ। क्योंकि यूएसए का प्लान था कि ये जो अफीम है ना, यानी अफीम की एक बार हम रशियन को लत लगा देते हैं, आदत लगा देते हैं, एडिक्शन डाल देते हैं। वो देखो आपको पता है कि कोई भी इस तरह के मादक पदार्थों की लत है ना, वो छूटती नहीं है और उससे क्या इंसान कमज़ोर होता है। तो ये ओपियम वार भी कहा जाता है, यानी यूएसए ने ओपियम वार की हेल्प से भी क्या है बेसिकली वॉर जीता था। उसने क्या किया, रसिया को इलीगल तरीके से रशियन सोल्जर को क्या है ओपियम की आदत लगा दी, क्योंकि आदमी ओपियम पीने के बाद क्या है कि सुन एक तरीके से सुन सा हो जाता है, तो वो क्या उसको सर्दी वर्दी का एहसास नहीं होता, वो लड़ाई लड़ता रहता है एक तरीके से ऐसा, और उसकी एडिक्शन पड़ गई। तो ओपियम वार की हेल्प से भी क्या है काफ़ी सारा यूज़ किया था। तो ये ध्यान रखना कि यूएसए ने या जो रशियन आर्मी थी या यूएसएसआर की जो आर्मी थी, इसको ओपियम की लत लगाई और उससे भी उसको काफ़ी फ़ायदा मिला था, कल्टीवेशन वगैरह। और प्लस में फ़ायदा क्या हुआ, इससे फंडिंग भी मिली, क्योंकि अफीम जब बेचोगे यूएसएसआर के जवानों को तो पैसा भी तो मिलेगा ना, और उसी पैसे से आप उन्हीं को मारोगे, तो डबल फ़ायदा था। तो ये भी यूज़ है, टेक्निक यूज़ है वो की गई थी। और ये जो टेक्निक थी ये यूएसए को एडवाइस की थी आईएसआई ने। पाकिस्तान की जो ये एजेंसी है, जैसे इंडिया में रो है, वैसे ही पाकिस्तान के अंदर जो आईएसआई है उसने बेसिकली सजेस्ट किया था कि ओपियम वॉर की हेल्प से हम क्या है काउंटर करते हैं, और वो काफ़ी सक्सेसफुल रहा था। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। अब होता क्या है, होता यह है कि मुजाहिदीन कैंपेन की वजह से आपका यूएसएसआर क्या है हार जाता है, डन है। इसके बाद में खास चीज़ है जो इंडिया से जुड़ेगी, अब सुनना ध्यान से। जो ये मुजाहिदीन है, मैं वर्ड लिख रहा हूँ मुजाहिदीन शॉर्ट में या मुजाहिदीन, जो मैंने बताया था कि मुजाहिदीन कैंपेन स्टार्ट हुआ। दोस्तों बात है ये 1988 की। इन 1988 में क्या होता है, मुजाहिदीन में से दो पार्ट, मुजाहिदीन के दो ग्रुप होते हैं, ग्रुप ए और ग्रुप बी। एक ग्रुप में वो लोग थे या वो पर्सन थे जो काफ़ी पावरफुल थे। तो भैया जो पावरफुल लोग हैं वो क्या करेंगे, सत्ता में आ जाएंगे, यानी इन्होंने क्या है अफगानिस्तान की सत्ता संभाल ली। लेकिन ग्रुप बी के अंदर क्या है, ग्रुप बी के अंदर वो लोग थे जो कि एक तो क्या है रिवेंज लेने वाले थे, जिनका टारगेट था कि हमें यूएसएसआर को हराना है, और दूसरा इसमें धरा था लोअर सेक्शन, जिनके क्या है कोई टारगेट फिक्स नहीं थे। रिवेंज वाले ग्रुप क्या है खुश होकर वहीं खत्म हो गया, क्यों? क्योंकि इसका टारगेट क्या था, यूएसएसआर को हराना है, तो इसने क्या यूएसएसआर को हरा दिया और ये अपना चिल मोड में चला गया। लेकिन जो ये लोअर सेक्शन था ये क्या ना तो सत्ता में आया और ना ही कुछ कर रहा, तो ये खाली बैठा क्या है कुछ ना कुछ तो कहेगा ना, शैतान का घर बोल सकते हो, ठीक है। तो ये जो लोअर लेवल के जो वर्कर थे आप बोल सकते हो ना, इन्हीं का यूज किया आईएसआई ने। पाकिस्तान की जो एजेंसी थी ये आईएसआई, इसने क्या किया, ये जो लोअर लेवल के वर्कर थे ना, या लोअर लेवल जो रहता मुजाहिदीन का, इसको क्या है इंडिया के अंदर भेजा कि भैया मैं आपको काम देता हूँ, आपने यहाँ पर जैसे आज़ादी दिलाई है वैसे ही अब आपको जम्मू एंड कश्मीर में कश्मीर को आज़ाद कराना है, ठीक है। ये आता और यहीं से दोस्तों इंडिया के अंदर शुरुआत होती है। तो आगे समझ में कि कैसे चीज़ें मैनेज की जा रही हैं। Is it clear?
अब हम देखेंगे इंडिया के अंदर कैसे क्या टलने वाला है। अब दोस्तों पाकिस्तान देखो क्या करेगा, नहीं पाकिस्तान की जो आईएसआई है, जैसे इंडिया में रो एजेंसी का नाम सुना, वैसे पाकिस्तान में मैंने आपको बताया आईएसआई नाम की एक एजेंसी है, इस्लामिक स्टेट ऑफ, उसकी बात करते हैं दोस्तों। इस आईएसआई क्या करेगी, इंडिया में बहुत सारे ग्रुप्स बनाएगी। वैसे तो पहले तो बनाएगी पाकिस्तान में बहुत सारे ग्रुप बनाएगी, आतंकी ग्रुप, फिर उनको इंडिया में भेजेगी, ताकि बहुत सारे ग्रुप रहेंगे ना तो इंडिया के अंदर जगह जगह अटैक करेंगे, तो उनमें क्या है कॉम्पिटिशन बढ़ेगा, और उससे इंडिया में क्या है कॉम्पिटेटिव terrorism इंडस्ट्री बढ़ेगी। उससे क्या है पाकिस्तान को मजा आएगा ना, कि उसको तो टारगेट था कि इंडिया को टुकड़े टुकड़े करने हैं हमें, इसलिए। तो बात है 1989 की। 1989 में क्या होता है, जो आईएसआई है ना, इसने एक ग्रुप बनाया, that is very very important, नाम ध्यान रखना, उसका नाम था मरकाज उद दावा वल इरशाद, मरकाज उल दावा वल इरशाद, ठीक है। ये ग्रुप बनाया किसने, आईएसआई ने ये ग्रुप बनाया। और दोस्तों इस ग्रुप की एक ब्रांच खोली। देखो कोई भी ग्रुप होता है ना, आपको थोड़ा बताऊं, उसकी अलग अलग ब्रांचें खोली जाती हैं। तो इस ग्रुप की एक ब्रांच थी जो कि आर्म विंग बोल सकते हो, यानी इस ग्रुप की एक आर्म विंग थी, आर्म विंग जो कि हथियारों वाली लड़ाई का काम करेगी। और उस विंग का नाम है वो है, आपको बता दूं, अब समझ में आ जाएगा सबको, लश्कर ए तैयबा। आपने नाम सुना होगा लश्कर ए तैयबा। शॉर्ट में इसको मैं लिखूंगा एल ई टी, ध्यान रखना। बार बार मैं आगे ये लश्कर ए तैयबा नाम ही नहीं लिख पाऊंगा क्योंकि काफ़ी बड़ा नाम है, तो शॉर्ट में आगे एल ई टी लिखूंगा, लश्कर ए तैयबा, ठीक है, ध्यान रखना। तो मैंने क्या बताया 1989 में, क्योंकि भैया 1988 के बाद IAS क्या करे, खाली बैठी है और उसके दिमाग में है कि चलो भैया कश्मीर को छेड़ते हैं अब, क्योंकि बदला लेना है मैं तो। और उसने क्या किया, एक ग्रुप बनाया जिसका नाम था मरकाज उद दावा उल इरशाद। इस ग्रुप की एक आर्म विंग बनाई जिसका नाम था लश्कर ए तैयबा, ठीक है। और इसके अंदर कौन थे, इस ग्रुप के हेड कौन है वो बता देता हूँ। इस ग्रुप का हेड था एक तो हाफिज सैयद, नाम सुना होगा आपने, हाफिज सैयद। तो जो हाफिज सैयद नाम सुना है ना आपने, वो बेसिकली इस मरकाज उद दावा ग्रुप का एक क्या है, फाउंडर था वो, तो इसके अंदर शामिल था। वैसे दो तीन लोग और भी थे, लेकिन एक नाम आप याद है वो रख लेना, गोट इट, ये क्लियर है। तो 1989 के अंदर क्या है, उसने लश्कर ए तैयबा नाम की विंग क्या है क्रिएट कर ली है। कहाँ पर, ये पाकिस्तान में बनाएगी ये पहले, क्योंकि इसी को क्या है धीरे धीरे ट्रेन करेंगे वो इंडिया के अंदर, भाई कि ऐसे ऐसे आपको करना है जाके, ठीक है। और बाद में बात आती है 1990 की। और 1990 में क्या होता है दोस्तों, जो ये आईएसआई होती है ना, इसने, याद करो, थोड़ा पीछे चलता हूँ अभी, आपको बताया था कि वो मुजाहिदीन कैंपियन था अफगानिस्तान वाला, उसमें जो लोअर लेवल के जो वर्कर थे ना, उनको क्या है इंडिया में भेज दिया। तो 1990 में, 1990 में आईएसआई ने जो लोअर लेवल का मुजाहिदीन था, आप बोल सकते हो कि लोअर लेवल के जो मुजाहिदीन थे उनको जम्मू एंड कश्मीर में भेज दिया कि बहुत जाओ वहाँ पर, वो जहाँ पे जाके क्या दंगे उत्पाद में आपको मचाने हैं, ठीक है। ये आपको मैंने यहाँ पर बता दिया। और बाद में 1991 में क्या होता है, ये जो आपका लश्कर ए तैयबा था ना, इसको भी क्या है जम्मू एंड कश्मीर में भेज दिया गया, थोड़ा ट्रेन करके कि अब जाओ आप वहाँ पे भी क्या है दंगे फैलाओ। तो एक तरीके से आप, मैं आपसे यहाँ पे बात करूँ तो दोस्तों इंडिया के अंदर इस टाइम पर बताओ, सोच के बताना कि 1991 में कितने ग्रुप आतंकी गतिविधियों में शामिल हैं, कितने ग्रुप है इंडिया के अंदर जो कि दंगे मचा मचा रहे हैं, हल्के हल्के जो भी है। दोस्तों इस टाइम पर अगर हम बात करें इंडिया की, एक बार मैं खाली स्लाइड लेता हूँ, बहुत सारी सही बार बार इनकी जरूरत पड़ने वाली है। देखो ये बार बार मैं आपको बता रहा हूँ, 1991 की हम बात करते हैं कश्मीर की, कि कश्मीर में क्या हालात हैं। सुनो, 1991 में कश्मीर में हालात क्या हैं। एक तो आपका जो पाकिस्तान का मुजाहिदीन है, यानी हम बात करते हैं उसको शॉर्ट में बोलूँगा मैं आपको LET, लश्कर तोयबा है, वो इंडिया में काम कर रहा है जम्मू एंड कश्मीर में। एक मैं आपसे बोलूँ तो आईएसआई है, वो खुद भी काम करेगी इंडिया के लिए, मतलब इंडिया के अंदर तबाही मचाने के लिए। तो आईएसआई क्या है, खुद जम्मू एंड कश्मीर में क्या है, रेडिकलाइजेशन यानी लोगों को क्या है जिहादी बना रही है। जिहादी का मतलब बेसिकली एक्सट्रीम आइडियोलॉजी जो कि क्या है काफ़ी नैरो है, सब लोगों को क्या है ब्रेन वॉश किया जा रहा है, तो वो काम करेगा आईएसआई खुद। प्लस में एक कौन सी है, एक है दोस्ती आप दोस्तों आपकी कौन सी है, उसका नाम आपको याद रखना है। बताओ, एक बताया ना अफगानिस्तान वाली, अफगानिस्तान वाली आइडियोलॉजी जो भी मैंने आपको बताया था, देखो ये रहा अफगानिस्तान वाली आइडियोलॉजी जो थी, वो भूल गए क्या कि लोअर लेवल वाले। तो खास बात यह है कि सर ये अफगानिस्तान के जो लोअर लेवल के थे मुजाहिदीन, मैंने बताया ना कि लोअर लेवल मुजाहिदीन लिख देता हूँ, लोअर लेवल मुजाहिदीन है, इसको इंडिया में भेजा। और दोस्तों इसके लिए एक नाम रखा गया, वो मैं आपको बताता हूँ इसके लिए क्या नाम यूज किया गया, वो है इसका नाम, वो है मेहमान मुजाहिदीन। तो सर क्या मामला है समझाइए थोड़ा सा, मेहमान मुजाहिदीन। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने क्या क्या बताया कि सुनिए ध्यान से, बी केयरफुल। मैंने कहा कि अफगानिस्तान के अंदर जो मुजाहिदीन बनाया था कैंपेन, उस मुजाहिदीन कैंपेन की जो लोअर ब्रांच थी ना, उसको इंडिया में भेजा गया, लेकिन सेम नहीं, उसका नाम चेंज किया गया और उसका नाम रखा गया मेहमान मुजाहिदीन। यानी मेहमान मुजाहिदीन है वो अफगानिस्तान वाले लोग हैं जिनको जम्मू एंड कश्मीर में दंगे बनाने के लिए भेजा गया है। प्लस में आईएसआई खुद कहें इंडिया में रेडिकलाइजेशन पे फोकस कर रही है जम्मू एंड कश्मीर में, और प्लस में पाकिस्तान ने एक ग्रुप और बनाया था अभी, मैंने आपको बताया ना, ये रहा, भूल गए क्या, मरकाजुद्दावा वाला, और इसकी एक आर्म विंग थी, इसका नाम था लश्कर तोयबा, इसको भेज दिया। यानी आप बोल सकते हो उन्नीस सौ इक्यानवे में कश्मीर में बेसिकली तीन ग्रुप काम कर रहे हैं। एक तो है आपका कौन सा, मेहमान मुजाहिदीन काम कर रहा है जो कि अफगानिस्तान वाले लोग हैं, एक आईएसआई खुद है, और एक क्या है पाकिस्तान की लश्कर तोयबा वाली जो विंग है आर्म वाली, वो इंडिया के अंदर काम है वो कर रही है। ये तीनों क्या है जम्मू एंड कश्मीर में काम कर रहे थे दनादन, ठीक है। लेकिन दोस्तों आप सब जानते हो कि अफगानिस्तान के लोग और इंडिया के लोगों में फ़र्क है, कश्मीर के लोगों में भी फ़र्क है। तो हुआ क्या कि ये जो मेहमान मुजाहिदीन के जो वर्कर थे, जो कि इंडिया के अंदर क्या है जम्मू एंड कश्मीर में दंगे वगैरह फैलाए थे, या आप बोल सकते हो कि मतलब जो भी खून खराबा कर रहे थे ना, तो इनको आइडेंटिफाई कर लिया जाता था, क्योंकि इनकी शक्ल से पता चल जाता था कि ये क्या अफगानिस्तानी लोग हैं, समझ रहे हो। तो कहानी क्या हुई कि ये मेहमान मुजाहिदीन के लोग हैं ना, इनको इंडिया ने जल्दी ही आइडेंटिफाई कर लिया, ठीक है। तो इंडिया को समझ में आ गया कि भैया मेहमान मुजाहिदीन के लोग अफगानिस्तान से आए हैं, ये वगैरह सारी बातें।
ठीक है। तो सरकार ने क्या यहाँ पर एक गेम खेला और सरकार ने 1992 में, भारत सरकार ने एक आता है याद रखना, 1992 में एक आता है पेशावर अकॉर्ड। पेशावर अकॉर्ड, ये पेशावर अकॉर्ड क्या होता था 1992 में दोस्तों पेशावर अकॉर्ड है वो आता है, ये बेसिकली इंडिया और अफगानिस्तान के बीच में हुआ, ध्यान रखना, ठीक है। इसमें बेसिकली ये था कि इंडिया ने अफगानिस्तान को रिकॉग्नाइज कर लिया कि भैया अफगानिस्तान है वो एक कंट्री है, क्योंकि उससे पहले क्या अफगानिस्तान बेसिकली आपको मैंने बताया कि यूएसएसआर का पार्ट था, तो इंडिया ने ये रिकॉग्नाइज कर लिया कि अफगानिस्तान नाम की एक कंट्री है, ठीक है। और अफगानिस्तान ने ये डिसाइड, ये मतलब ये डिसाइड दिया अपनी तरफ से कि भैया हम इंडिया के अंदर तालिबान, हम इंडिया के अंदर कोई भी अपने ग्रुप नहीं भेजेंगे, क्योंकि हमारी इंडिया से कोई लड़ाई नहीं है तो हम क्यों भेजें, क्योंकि भैया आपको पता है इंडिया में हमारी कोई लड़ाई थी नहीं अफगानिस्तान होगी। तो अफगानिस्तान ने कहा कि ठीक है, हम हमारे जो आपके मेहमान मुजाहिदीन के जो लोग भेजे थे वो हम वापस बुला रहे हैं, हम आपके पास वापस नहीं भेजेंगे। यानी एक तरीके से क्या हुआ, एक तरीके से 1992 में पेशावर अकॉर्ड के बाद अफगानिस्तान की तरफ से जो आपके मिलिटेंट जो टेररिस्ट थे वो इंडिया में आने के बंद हो गए, क्योंकि इंडिया ने क्या अकॉर्ड कर लिया और उनको रोक दिया वहीं पर। अब आ गई पाकिस्तान को दिक्कत, पाकिस्तान को गई टेंशन कि यार हमने तो तीन ब्रांचें बनाई थी जैसे तैसे, और उनमें से एक तो मेहमान मुजाहिदीन तो बंद हो गई, इसका मतलब क्या है इंडिया में थोड़ा और कुछ करना पड़ेगा, यानी एक आधे ग्रुप और बनाने पड़ेंगे ताकि कॉम्पिटिशन रहे तो और मजा आएगा हमें, तो समझ रहे हो। तो यहीं पर क्या है दोस्तों, 1992 में 1992 में पाकिस्तान ये डिसाइड करता है कि क्यों न हम इंडिया की धरती पर ही इंडिया के लोगों को कहें ब्रेन वॉश करके यूज करें। तो 1992 में पाकिस्तान ने इंडिया के ग्राउंड को यूज करके और यहाँ पे बनाई OGW, और ग्राउंड वर्कर है वो तैयार करना शुरू कर दिया। और ग्राउंड वर्कर क्या मैंने आपको समझाया, ये वो लोग हैं जो इंडिया की धरती के ऊपर क्या है, ये भारत के लोग हैं जो कि हैं terrorism को बूस्ट करेंगे। कोई तो आतंकवादियों को जगह देगा, कोई रहने के लिए पैसे देगा, कोई घर देगा, इस तरीके से हेल्प करने वाले लोग हैं। यानी एक तरीके से वो लोग हैं जो कि क्या है आतंकवादियों की हेल्प करेंगे। और 1992 में मैंने आपको बताया भी था कि और ग्राउंड वर्कर का फेज इंडिया में आता है, तो पाकिस्तान क्या करेगा, इंडिया में और ग्राउंड वर्कर पे फोकस करेगा कि भाई भारत में बहुत सारी क्या है इस टाइप के क्या सपोर्टर ग्रुप बनाए जाएं ताकि उन्हीं से धीरे धीरे क्या उनको आतंकवाद में कन्वर्ट किया जाए। गॉट इट? ये कॉन्सेप्ट मैंने आपको बताया, क्यों बनाया ये मैंने आपको यहाँ तक समझा दिया। आगे हम बात करते हैं 1992 की बात है। फिर आगे 1992 में दोस्तों पाकिस्तान ने एक ग्रुप बनाया। बेसिकली पाकिस्तान का मतलब मेरा यहाँ पर यह है कि बार बार पाकिस्तान की जो एजेंसी है जिसका नाम है आईएसआई, उसने क्या है एक ग्रुप बनाया जिसका नाम था यूनाइटेड जिहाद काउंसिल। यूनाइटेड जिहाद काउंसिल नाम के ग्रुप बनाया, ठीक है। और इस यूनाइटेड जिहाद काउंसिल को क्या है दो काम दिए गए। इसका एक काम तो ये दिया गया, वो दिया गया पॉलिटिकल फ्रंट बनाया गया। एक तो इसको पॉलिटिकल फ्रंट बनाया गया यूनाइटेड जिहाद काउंसिल का, और उसका मेन काम ये था पॉलिटिकल का कि भैया कश्मीर को आज़ाद करो, ठीक है, कश्मीर को आज़ाद करो। नहीं, पॉलिटिकल टारगेट क्या था इनका कि कश्मीर को आज़ाद करवाना है। Got it.
मैंने क्या कहा, 1992 में आईएसआई ने एक ग्रुप बनाया जिसका नाम है यूनाइटेड जिहाद काउंसिल, और उस यूनाइटेड जिहाद काउंसिल का पॉलिटिकल टारगेट रखा गया कि हमें कश्मीर को आज़ाद करवाना है, ठीक है। और ये इंडिया के अंदर आया और इसने इंडिया के अंदर एक पार्टी बनाई 1992 में, उसका नाम है ऑल पार्टी हुर्रियत कॉन्फ्रेंस। तो याद रखना ऑल पार्टी हुर्रियत कॉन्फ्रेंस, शॉर्ट में इसको मैं वर्ड बोलूंगा APHC, यानी ऑल पार्टी हुर्रियत कॉन्फ्रेंस क्या है, यूनाइटेड जिहाद काउंसिल की ये पॉलिटिकल ब्रांच है और इसका टारगेट क्या था, कश्मीर को सेपरेट करवाना। गॉट इट, ठीक है। और ये आपको ध्यान है ऑल इंडिया हुर्रियत कॉन्फ्रेंस इंडिया में काम कर रही थी और इंडिया के अंदर जो हुर्रियत लीडर्स थे वो बेसिकली हमेशा कश्मीर को आज़ाद करवाने की बात करते थे। तो ये बेसिकली क्या है, सारा गेम समझ में आ गया होगा। और प्लस में इसको दूसरा टारगेट क्या दिया गया, प्रॉक्सी वार का, कि भैया आपको पॉलिटिकल टारगेट तो अचीव करना ही प्लस में, प्लस में आपको लगातार वॉर करना रहना है, ठीक है। और क्या करना है, इंडिया की धरती के ऊपर यानी जम्मू एंड कश्मीर में क्या है, बहुत सारे क्या है प्रॉक्सी वॉर ग्रुप बनाने हैं। प्रॉक्सी वॉर ग्रुप यानी वहाँ के लोगों को क्या है आतंकवाद में शामिल करना है। प्लस में बहुत सारे क्या है और ग्राउंड वर्कर तैयार करने हैं इंडिया की धरती पर ही, ताकि उन्हीं की हेल्प से इंडिया पर अटैक करवाया जाए, यानी इंडिया के ही लोगों को ब्रेन वॉश करके और इंडिया के अंदर ही अटैक करवाएंगे। ये था कॉन्सेप्ट, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया होगा, ये कहानी इन्होंने यहाँ तक रखी है, ठीक है। तो अब आपको मैं ये से बोल सकता हूँ शॉर्ट में क्या चल रहा है कि भैया आईएसआई ने इंडिया में क्या कर रखा है। आईएसआई ने इंडिया के अंदर एक तो क्या है एपीएचसी, एपीएचसी इंडिया में इंट्रोड्यूस कर दी। एपीएचसी क्या कर रही है इंडिया में, और ग्राउंड वर्कर हैं वो तैयार कर रही है खूब सारे धनाधन। प्लस में हम बात करते हैं यहाँ पर आपकी पाकिस्तान की लश्कर तैयबा भी इंडिया में काम कर रही है। प्लस में हम बात करते हैं इंडिया के अंदर बहुत सारे क्या है यूनाइटेड जिहाद काउंसिल है वो भी काम कर रही है। अभी आपको बताया था मैंने यूनाइटेड जिहाद काउंसिल है वो काम कर रही है, ठीक है। तो मोटे तौर पे ये सारे काम धनाधन चल रहे हैं, ठीक है। और यूनाइटेड जिहाद काउंसिल क्या है इंडिया के अंदर आ रही है तो भैया बहुत सारे काम करेगी। और दोस्तों यूनाइटेड जिहाद काउंसिल ने क्या है इंडिया के अंदर बहुत सारे प्रॉक्सी ग्रुप बनाए, नहीं इंडिया के अंदर बहुत सारे क्या है छोटे छोटे ग्रुप बनाए जिनको क्या है आतंकवाद में यूज़ किया। और मोटे तौर पे ये आपको याद रखना है, ये कुछ ग्रुप हैं, यहाँ पर हम बात करें छह ग्रुप आएंगे जो कि UPSC एग्जाम में आपको लिखने हैं। कौन कौन से छह ग्रुप हैं वो मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। कौन कौन से ग्रुप, एक ग्रुप है उसका नाम है दोस्तों आपका एच एम, शॉर्ट में बोलूँ इसका फुल फॉर्म है हिजबुल मुजाहिदीन, ठीक है, हिजबुल मुजाहिदीन। इसके फाउंडर, इसके लीडर का नाम था दोस्तों मोहम्मद हसन दार और सैयद आसलम। नाम इनके दे दूंगा, डोंट वेरी, ये नोट्स में आपको नाम लिखे हुए मिल जाएंगे तो परेशान मत हो। ये आपको टेलीग्राम पे नोट्स डाउनलोड करना, जिन स्टूडेंट्स के पास नोट्स नहीं हैं दोस्तों, मैं आपको बता दूं जो अपना इंस्टाग्राम चैनल है, इंस्टाग्राम का जो पेज है अपना Namaste Exam, वहाँ से भी आप डाउनलोड कर सकते हो। प्लस में आपको बता दूं आप टेलीग्राम से भी डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। टेलीग्राम पे डायरेक्टली सर्च कर लेना, ग्रुप पे जाके Internal Security, और वहाँ पर आपको हैंड रिटन नोट्स मिल जाएंगे, वो डाउनलोड कर लेना, उसमें सारे नाम लिखे हुए हैं। तो मैंने एक तो क्या बताया, हिजबुल मुजाहिदीन है वो इंडिया में लाया गया, एक ग्रुप और लाया गया प्रॉक्सी, उसका नाम था हरकल उल अंसर अंसार, और तीसरा था उसका नाम था अल उमर, अल उमर मुजाहिदीन, और चौथे का नाम था वो यहाँ पे था जमात हुर्रियत कॉन्फ्रेंस, जमात हुर्रियत कॉन्फ्रेंस, और पांचवा था उसका नाम था दोस्तों अल बदार, और छठा था या बोल सकते हो उसका नाम था दोस्तों अल्लाह टाइगर। ये ध्यान रखना, ठीक है। इनके फाउंडर को उनको नाम बताता हूँ, जो आपके हिजबुल मुजाहिदीन थे, इनके फाउंडर का नाम था मोहम्मद हसनदार, और प्लस में एक पर्सन होता है उसका नाम था सी एल साउद्दीन। और जो आपका यहाँ पे हलकुल अंसर था, इसका नाम अगर हम बात करें यहाँ पे, इसका फाउंडर का नाम था अबुल करनी, ठीक है। तो इनके लीडर्स हैं उनका नाम भी मैं आपको दे दूंगा, तो वो आप एक बार देख लेना कि एग्जाम में इनका नाम लिख देना एक आधा जब भी आपको पूछा जाए, क्योंकि पता होना चाहिए ना कि कौन कौन से ग्रुप थे। ये बेसिकली क्या है, ये छह क्या है दोस्तों, प्रॉक्सी ग्रुप बनाए गए थे। ये ग्रुप बनाए गए थे जिनको इंडिया के अंदर भेजा गया और उनका काम क्या था, इंडिया के या जम्मू एंड कश्मीर की यूथ का ब्रेन वॉश करना। बार बार मैं इंडिया वर्ड यूज कर रहा हूँ, लेकिन इसका मतलब है जम्मू एंड कश्मीर का, क्योंकि जम्मू एंड कश्मीर में इनको क्या है, आतंकवाद फैलाना था, ठीक है। तो ये क्या terrorism को इंडिया में इनको बूस्ट करना था। गॉट it, ये आपको ध्यान रखना है। और दोस्तों ये बहुत सारे जो प्रॉक्सी ग्रुप थे ये इंडिया में आए, इन्होंने क्या है इंडिया के अंदर काफ़ी जम के तबाही मचाई। और बात करते हैं बाद में नाइनटीन नाइनटीन की, और इसी के बाद में ये जो बहुत सारे ग्रुप हो गए, ये ग्रुप खुद और इन्होंने इंडिया के अंदर क्या किया नाइनटीन नाइनटीन में दोस्तों आपने सुना होगा आई सी एट वन फोर जो कि इंडिया का एयरक्राफ्ट था उसको क्या हाईजेक किया था, ध्यान है ना, उन्नीस सौ निन्यानवे में भारत का, का एयरक्राफ्ट हाईजेक किया गया था। वो बेसिकली ये छह ग्रुप वो थे, प्लस में हम बात करें तो ए पी एच सी थी, लश्कर तोयबा थी, और ये आपकी यूनाइटेड जिहाद काउंसिल थी। इन सब ने मिलकर काम किया था, कोई अकेला नहीं था, ये सारे ग्रुपों ने मिलके और ये काम उनको अंजाम है वो दिया था। गॉट it, ये आपको ध्यान रखना कि फिर ये काम उन्होंने कर लिया है, ठीक है। और मसूद अजहर को क्या इन्होंने अरेस्ट की थी, मसूद अजहर को उन्होंने छुड़वा लिया था, क्योंकि सरकार ने क्या मसूद अजहर को एक बार अरेस्ट कर लिया था, तो उसकी वजह से इन्होंने ये काम किया है। Is it clear? तो यहाँ तक I think थोड़ा मामला आपको समझ में आ गया होगा कि क्या चल रहा है। अब कोई डाउट है क्या एक बार पूछ लो। हम्म, अब हम चलते हैं आगे। तो अभी तक मैंने आपको फटाफट क्या बताया दोस्तों, मैंने आपको बताया कि किस तरीके से इंडिया के अंदर terrorism है वो यहाँ पर जम्मू एंड कश्मीर में लाया गया है, और मैंने नाइनटीन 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 का तक बता दिया कि एक सेकंड, हम बात करते हैं 1999 तक मैंने आपको बताया कि मसूद अजहर को उन्होंने छुड़वा लिया, जो कि टेररिस्ट था, उसको इंडिया ने अरेस्ट कर रखा था, लेकिन उन्होंने क्या है, प्लेन हाईजैक करके उसको छुड़ा लिया है। और दोस्तों इसके बाद बात आती है 2000 में। 2000 में क्या होता है, जो ये मसूद अजहर छुट के गया था ना, इस मसूद अजहर को, मसूद अजहर प्लस में पाकिस्तान की आईएसआई प्लस में पाकिस्तान के अंदर हम बात करते हैं जो बाकी और सपोर्टर थे, यानी बेसिकली पाकिस्तान की आईएसआई और मसूद अजहर ने मिलकर एक ग्रुप बनाया। उस ग्रुप का नाम दोस्तों याद रखना है, वो that is very very important, Jaish e Mohammed, short में बोलूँगा जे ई एम, जैश ए मोहम्मद। तो याद रखना वही मसूद अजहर जो छुट के गया था इंडिया में 1999 से, वो 2000 में आईएसआई के साथ मिलकर जैश ए मोहम्मद नाम का एक आतंकी ग्रुप है वो तैयार कर लेते हैं। ठीक है, ये बात होगी 2000 तक की। और दोस्तों आपको ध्यान होगा 2000 के बाद क्या है, 2001 के अंदर इंटरनेशनल लेवल पे एक बड़ा चेंज होता है। और इंटरनेशनल लेवल पे चेंजेस क्या होते हैं, अफगानिस्तान के अंदर यूएसए आ जाता है। ध्यान है ना, अफगानिस्तान में यूएसए की एंट्री होती है, तो समस्या आएगी थोड़ी और गंभीर और वो इंडिया के लिए भी नुकसान करेगी, वो हम देखने वाले हैं। गॉट इट? तो ये सारा समझ में आ गया। अब मैं आपको बताता हूँ कि एट इस टाइम पे हमारे देश में कौन-कौन काम कर रहा है। 2000 तक की हम बात कर रहा हूँ। 2000 तक अगर हम देखें तो जम्मू एंड कश्मीर में कंपिटिटिव terrorism इंडस्ट्री है वो एकदम बढ़िया चल रही है, क्योंकि बहुत सारे कंपटीशन हो गए ना, छह तो ग्रुप अभी बताए, फिर लश्कर तोयबा भी था और भी सारे ग्रुप चल रहे थे, तो इनमें क्या आपस में कंपटीशन चल रहा था। और दोस्तों इस टाइम पे इंडिया में आईएसआई ने देखो कितने ग्रुप कर रखे हैं, बताता हूँ। एक तो ग्रुप बना रखा है उसने वन पीजी बोल सकते हो, यानी एक प्रॉक्सी ग्रुप है, उसका नाम तो है लश्कर तोयबा। ठीक है, छह पीजी है जो मैंने अभी आपको बताया। छह पीजी का मतलब ये है क्या है, प्रॉक्सी ग्रुप है। पीजी का मतलब शॉर्ट में बोल रहा हूँ प्रॉक्सी ग्रुप। इसमें हिजबुल मुजाहिदीन है, हरकतुल उमर है, इसके साथ में अल उमर है, इसके बाद में जमात हुर्रियत है, अल बादर है और अल टाइगर है, अल्लाह टाइगर है। तो ये क्या है, छः पीजी ग्रुप ये हो गए। प्लस में और हम बात करें तो दोस्तों एक पीजी क्या है, जैश ए मोहम्मद भी बन गया ना अब 2000 में, तो जैश ए मोहम्मद भी काम कर रहा है इंडिया के अंदर। प्लस में क्या है, इंडिया के अंदर और भी क्या है, और ग्राउंड वर्कर हैं, यानी इंडिया के लोग हैं जो कि क्या है इन गतिविधियों में इनको कोई सामान पहुंचा रहा है, कोई राशन पानी दे रहा है, कोई इनको फंडिंग दे रहा है, इस टाइप के हैं, तो ये और ग्राउंड वर्कर हो गए। नहीं देखा जाए तो इंडिया के अंदर आप मोटा मोटा बोल सकते हो कि छः सात आठ, आठ तो क्या है प्रॉक्सी ग्रुप इंडिया में काम कर रहे हैं, प्लस में और ग्राउंड वर्कर काम कर रहे हैं। और दोस्तों ये क्या है, ये ग्रुप क्या है, प्रॉक्सी ग्रुप आपस में अटैक करेंगे इंडिया में जगह जगह पर, और इसी को क्या बोलते हैं, counter terrorism, sorry competitive terrorism industry. यानी इंडिया के अंदर क्या है, इन ग्रुपों में क्या कॉम्पिटिशन होने लग गया कि मैंने इतने अटैक किए, उतने इतने किए, इसका आउटकम ज़्यादा आ रहा है, इसका वगैरह ये, तो इसको बोलते हैं कॉम्पिटिटिव terrorism इंडस्ट्री। तो बेसिकली terrorism का एक एक्सपेंड या बोल सकते हो बहुत ही विकराल रूप होता है, उसको बोलते हैं कॉम्पिटिटिव terrorism इंडस्ट्री। यानी जब आतंकवादियों में ही कॉम्पिटिशन होने लग जाता है तो वहाँ पर कॉम्पिटिटिव terrorism इंडस्ट्री आती है, और ये दोस्तों किसी भी देश के लिए बहुत खतरनाक होती है, क्योंकि इससे क्या आतंकवादियों का मनोबल बढ़ जाता है कि एक अटैक मैंने किया, वो दो करेगा, वो तीन करेगा, वो चार करेगा, यही है।
ठीक है, तो यहाँ तक आई थिंक क्लियर हो गया होगा। अब हम डिस्कस करेंगे आगे की। अब दोस्तों ये सारा मैंने आतंकवाद का फेज आपको बता दिया। अब आगे हम डिस्कस करेंगे कि इंडिया का क्या रिस्पॉन्स है। जम्मू एंड कश्मीर में आतंकवाद तो देख लिया, अब यह कि भैया इंडियाज रिस्पॉन्स कि हमने क्या किया है। तो दोस्तों इंडिया क्या है आतंकवाद को ख़त्म करने के लिए क्या है, काउंटर terrorism ऑपरेशन, यानी terrorism को काउंटर करने के लिए ऑपरेशन चलाएगा, उसको शॉर्ट में बोलते हैं काउंटर terrorism ऑपरेशन या सीटीओ। तो सीटीओ का मतलब क्या है, काउंटर terrorism ऑपरेशन इंडिया में पाकिस्तान इंडिया चलाएगा, क्यों, इनको ख़त्म करने के लिए। और इनके दो टारगेट होंगे, काउंटर terrorism यानी terrorism से निपटने के लिए भारत दो तरह के काम करेगा। एक काम तो करेगा सिक्योरिटी कंपोनेंट का, सिक्योरिटी लेवल पे। सिक्योरिटी लेवल पे क्या किया जाएगा दोस्तों कि भैया ऑपरेशन चलाए जाएंगे भारत में, जगह जगह पे बहुत सारे ऑपरेशन चलाए जाएंगे, उसकी हेल्प से क्या खत्म किया जाएंगे, मारा पीटा जाएगा उनको। और दूसरा होगा दोस्तों डिप्लोमेटिक सॉल्यूशन। डिप्लोमेटिक सॉल्यूशन का मतलब ये है कि इंडिया क्या है इंटरनेशनल लेवल पे पाकिस्तान के सारे कांड उजागर करेगा कि देखो पाकिस्तान विद प्रूफ के साथ इंडिया इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे जाके कि देखो भैया इस तरीके से पाकिस्तान हमारी धरती पर ऐसे लोगों को भेज रहा है, ये हमारे पास एविडेंस है, ये प्रूफ है, उनके पास ही है, और ये हमारे देश के अंदर आतंकवाद फैला रहा है। यानी एक तरीके से पाकिस्तान को इंटरनेशनल लेवल पर क्या बेइज्जती करी जाएगी, उसको आइसोलेट किया जाएगा, तो होगा डिप्लोमेटिक सॉल्यूशन। तो इंडिया दो तरीके से काम करेगा, सिक्योरिटी सॉल्यूशन या सिक्योरिटी कंपोनेंट, एक होगा डिप्लोमेटिक। सिक्योरिटी सॉल्यूशन की हम बात करें तो मैं आपको और बता सकता हूँ आगे कि इंडिया में आर्मी प्लस में नेशनल सिक्योरिटी ग्रुप प्लस में जम्मू एंड कश्मीर की पुलिस है, इनकी हेल्प से क्या है इंडिया में बहुत सारे ऑपरेशन चले जाएंगे जम्मू एंड कश्मीर वाले एरिया में, और वहाँ पर आतंकवादियों को चुन चुन कर क्या है मारा जाएगा। ठीक है, टेररिस्ट को क्या है यानी जो आतंकवादी हैं उनको तो किल कर दिया जाएगा, प्लस में जो ओवर ग्राउंड वर्कर हैं उनको, जिनको जिंदा पकड़ा गया उनको जिंदा पकड़ेंगे, जो मर गए उनको मर गए, कोई बात नहीं। नहीं सरकार कोशिश ये करेगी कि जितने जिंदा पकड़े जाएं उतने अच्छी बात है, मर गए उनकी वैसे। ठीक है, तो ये सरकार काम करेगी। अब दोस्तों ओवरग्राउंड वर्कर को सरकार कोशिश करेगी कि जिंदा ही पकड़ा जाए, क्यों? क्योंकि ओवरग्राउंड वर्कर क्या है, भारत के ही लोग तो हैं, मैंने आपको बताया था ना, इनको मारना सोल्यूशन नहीं है, इनका ब्रेन वॉश किया गया तो उसको ठीक करना पड़ेगा। तो सरकार ने क्या है ओवरग्राउंड वर्कर्स हैं इनको भी आइडेंटिफाई किया और इनके लिए क्या है काम करेगी। अब जो लोग मर गए उनके तो कहानी खत्म, और जो लोग अरेस्ट होंगे उनसे क्या करेगी, उनसे दोस्तों सरकार कई तरह के काम ले सकती है, उनके सामने कई टूल होंगे। जैसे जिन लोगों को सिक्योरिटी फोर्सेज ने अरेस्ट कर दी है, जिन टेररिस्ट वगैरह को या जिन और जो आप बोल सकते हो कि ओवरग्राउंड वर्कर्स हैं, इनसे सरकार के काम करवा सकती है। सरकार का मतलब सिक्योरिटी फोर्सेज। एक तो उनको इंटेलिजेंस ब्यूरो को सौंपा जाएगा, रो को सौंपा जाएगा, मिलिट्री इंटेलिजेंस को सौंपा जाएगा, और वो क्या उनसे इंफॉर्मेशन निकालेंगे कि क्या क्या आपको पता है, कैसे क्या उनको टॉर्चर करके मारपीट करके उनसे क्या है सारे के सारे राज उगलवाए जाएंगे। उससे क्या है हमें पता चलेगा कि पाकिस्तान की स्ट्रेटजी क्या है, पाकिस्तान क्या कर रहा है, कैसे उनकी प्लान वगैरह है, मोस्टली ये हम पता करते हैं।
इसलिए आपने देखा होगा जब भी किसी को अरेस्ट किया जाता है आतंकवादी को, तो उसकी फिर क्या है, उसको उसकी वाट लगाई जाती है अच्छे से, उसको सारे अच्छे से हम बात करें तो उसको क्या है, इंट्रोगेशन किया जाता है, उसकी सारी की चीज़ें पता की जाती हैं कि कहाँ से आया था, कैसे आया था, क्या क्या टेक्निक है उनकी, क्या क्या इनके और दोस्त इंडिया में है, ये सारे काम किए जाएंगे। तो वो हम देखेंगे कल। तो आज के सेशन में इतनी ही चीज़ें हैं और कल हम डिस्कस करेंगे कि इंडिया का रिस्पॉन्स कैसे क्या है, और कल ये सेशन जहाँ तक है शायद कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, तो आज के इस डिस्कशन में इतना ही है दोस्तों। कुछ डाउट वगैरह होता है मुझे बता देना, और कल हम डिस्कस करेंगे कि सिक्योरिटी फोर्सेज वगैरह कैसे क्या है terrorism को काउंटर वगैरह करती हैं, और कल हम डिस्कस करेंगे कि 2021 तक के इस फेज में क्या क्या हमने कंप्लीट किया। ठीक है, तो अभी इतना ही है। Thank you.